श्रिक्षनर फ्रेंट्स, वेलकम टू कंप्यूटर ब्रेन एजुकेशन फ्रेंट्स, मैं हूँ आपका दोज सुरिद्र पाल और आज मैं आपको बताऊंगा कंडिशनल फॉर्मेटिंग के बारे में तो कंडिशनल फॉर्मेटिंग के अंदर जो हमारे ये टूल होता है है इस सारे रूल आज आपको क्लियर होने वाले हैं जैसे ग्रेटर दैन, लैज दैन, बट वीन, एक्वल टू, टैक्स अट कंटेन, डेट अक्यूरिंग, एंड डुब्लिकेट वैल लूँ सबसे पहले हम सीखेंगे ग्रेटर दैन, हमारे पास ये एक टेबल है, ये इंप्लॉई नो नेम है और इन्हों ने प्रटेक्ट इतना इतना सेल किया हुआ है तो friends हम इस लिस्ट में से देखना चाहते हैं कि 500 से जादा कितना सेल हुआ है और किसने किया है या फिर हम पूरी शीट में से देखना चाहते हैं तो भी देख सकते हैं तो friends हम पहले इसको select कर लेते हैं अपने इस column को और sorry यहां से लेकर आपको क्या करना है यहां से लेकर नीचे तक हमने select कर लिया फिर जाएंगे conditional formatting में और highlight cells पर क्लिक करेंगे rules पर greater than पर क्लिक करेंगे तो greater than मतलब क्यों होता है friends बड़ा हम इसमें ठूड़ना चाहते हैं 500 से बड़ा हम condition देना चाहते हैं अगर इसके अंदर कहीं पर भी 500 से बड़ा होगा यानि 500 से ज्यादा होगा तो वह कैसा हो जाए वह green हो जाए तो friends हमने यहां पर green पर select कर लिया और OK बटन पर फ्लिक कर देंगे तो friends आप देख सकते हैं यहां पर 500 से जो भी ज्यादा है वह green हो गया अर less than select करेंगे less than मतलब क्या होता है चोटा friends हम यहां पर देखना चाहते हैं कि 500 से चोटा यहां पर जो है वह कैसा हो जाए 500 कैसा हो जाए वह condition देना चाहते हैं जहांपे भी 500 से छोटा हो जाए वो हो जाए yellow को की बटन पर click कर देगे फ्रेंज्स देखिए जितना भी 500 से छोटा है वो yellow हो चुका है इसी तरह से इसमें भी इसको select कर लेते हैं इसमें तीसी जो condition है हो जहाएंगे जाएंगे conditional formatting में highlight cell rules पर जाएंगे तीसरा है बटविंद, बटविंद मतलब होता है बीच में, कहीं पे भी अगर two-handed से और three-handed के बीच में, कहीं पे भी कुछ लिखा हुआ हो तो वो कैसा हो जाए, तो फैंट इतने सारे rules आरहे हैं, और यहां से आप कुछ भी select कर सकते हैं, red हो जाए, okay बटन पर click करेंगे, तो वो यलो हो गई है तो इस तरह से friends हम ये तो rules निकाल सकते हैं बट ये जो rule है already पहले से हम जो select कर रहे हैं जैसे हमने green select किया yellow select किया हम अपना कुछ बनाना चाहते हैं तो friends अभी हमने देखना है कि यहां पर rule कहां का लगे हुए हैं आपने rule को हटाना है तो हटाने के लिए आप क्या करेंगे find में जाएंगे और यहां पर conditional formatting मिलेगा जैसे आप यहां के लिए करेंगे जहां जहां रूल लगे हैं वो select कर लेगा तो friends इतने में सब में rule लगे हुए हैं तो उसने पूरा select कर लिया suppose आप इतने से rule हटाना चाहते हैं only इस portion से तो इतने portion से rule हटाने के लिए क्या करेंगे conditional formatting में जाएंगे और सबसे नीचे मिलेगा clear rule friends यहां पर मिलता है clear rule for selected cell यानि आपने जो select किया है only उसी पे से rule हटेंगे और यह दूसरा होता है clear rule for entire sheet यानि कहीं पे भी rule लगे होंगे वह सब हट जाएंगे तो अभी हम selection जो हमने select किया है उससे हटाना चाहते हैं तो हम यहां क्लिक करेंगे clear rule for selected cell तो आप देख सकते हैं जो हमने select किया था हो वहां से rule हट चुके है अब चाहते हो कि पूरी sheet से हटाना है तो आपको कहीं select करने की जरुद नहीं है कहीं पे भी click हो आपको direct यहां पे conditional formatting में click करना है और clear rule पर जाना है और यहां पे आपको मिलेगा clear rule for entire sheet यानि पूरी sheet से rule हटाने तो आपको इस option पे click करना है तो आप देख सकते हैं पूरी sheet से rule हट गए friends एक चीज और समझते हैं अब हम इसको select करते हैं इसको select करने के बाद conditional formatting में जाते हैं और यहां पे greater than select करते हैं अब दीखे friends यहां पे जैसे हम हमने पहले 500 type किया था तो आप दुबारा कर देते हैं अब इसमें जो यह rule आ रहे हैं यह कुछ अपना rule बनाना चाहत तो आप custom format में भी जाके अपने खुद के rule बना सकते हो जैसे कि fill यानि जो background का color है वो कैसा हो जाए कोई भी 500 से बड़ा कहीं पे भी लिखा हुआ होगा तो उसका background का color कैसा हो जाए तो हमने background का color ले लिए red ठीक है और यह font यानि जो लिखा हुआ है उसका color कैसा हो जाए तो लेते हैं तो automatic में जो लिखे हुए का color है कैसा हो जाए यह low हो जाए और okay बटन पर click कर देगे तो friends आप देख सकते हैं जो हमने अभी formatting ली उसके according यह हो गया है अगर हमने cancel कर दिया तो यह पहले जासा हो जाएगा हम okay कर देते हैं तो देखिए जो इस तरह से आप अपना ज प्रैस हमने इसको select किया बेदेखिए यहां पर जाएंगे highlight declaring होता है बराबर यानी हम इसमें ढूदना चाहते हैav पर ना चाहता है यह सू पचास के बराबर कहीं पर कुछ लिखा होगा तो क्या हो जाए 650 के बराबर कहीं कुछ लिखा होगा तो यलो हो जाए या red tax हो जाए तो OK बटन पर क्लिक कर देंगे तो देखे वो red tax हो गया यह जो लिखा हुआ है उसका color red tax हो गया क्योंकि हमने equal to मतलब क्यों होता है बराबर ठीक है इसी तरह से हमने इसके बाद कौन सा rule है हमारा इसके बाद है tax that contain जो tax that contain होता है यहापे तो यह only tax के लिए होता है ठीक है तो जैसे हमारे पास बहुत लबी sheet है और हम देखना चाहते है हमारे employee के नाम कि किसी की detail देखनी कि वो कितनी जगे लिखे होए है सबोस हम राम इस पूरी sheet में से यह 1000 employee की sheet माल लेते है और हमें देखना है राम कुमार कहां का लिखा हुआ है मतलब उसका color change करना जाते है formatting color तो उसके लिए करना है आपको highlight पे जाना है और tax that contain पे click करना है friends यहाँ पे आपको क्या type करना है वो totally green हो गया है इसके बाद देखते हैं friends क्या है इसके बाद है हमारा date accuring यानी हम date देखना चाहते हैं देखे आज जो हमारे date है 24 फरवरी 23 और यहां से जो है हमने यह date में काम हुआ है तो हम इसको select कर लेते हैं और हम इसमें select करना चाहते है, date के according, जैसे date के according हम formatting लगाना चाहते है, तो conditional formatting में जाएंगे और यहाँ पर date actory पर click करेंगे तो friends, यह होता है, जैसे हमने today किया, suppose, तो today की date कैसी हो जाए, friends, अब यहाँ से कुछ लेना तो ले सकते हैं, तो green हो जाए, तो देखिए, अब today की date green हो गई, इसी तरह से, इसी select कर लेंगे, OK बटन पर click कर देखिए, friends, देखिए, आज जो today क्या है, यहाँ मेरा system में आप दे किया, दुबारा लेते है, date accurate, friends, इसी तरह से आप ले सकते हो, today, today तो ले लिया, yesterday, यानि बीते हुए कल, बीते हुए कल की date कैसी हो जाए, बीते हुए कल का red border हो जाए, हम color लेना चाहते हैं, border करना चाहते हैं, तो आप देख सकते हैं, जो बीता हुआ कल है, यानि 23 February, इसको फिर हम इसको select करते हैं, और conditional formatting में जाते हैं, और यहाँ पर आता है date accurate, friends, हम देखना चाहते हैं, जो तुमोरो आने वाला कल है, उसका color कैसा हो जाए, उसका color red हो जाए, या फिर दूसा लेते हैं, यलो हो जाए, देखे, हमने यलो ले लिया, तो जो आने वाला कल है, देखे उसका color yellow हो गया, तो friends, इस तरह से हम इसका use कर सकते हैं, किसका date accurate, friends, इसके बाद, last बसता है, वाना duplicate value, अब friends, duplicate value, ये value के लिए होता है, suppose हमने ये पूरा column select किया यहां तक, और हम देखना चाहते हैं, कि यहाँ पे जाएंगे, highlight cell पे जाएंगे, duplicate value, जहाँ पे duplicate value हो, वो कैस कैसी हो जाए, वो जी red हो जाए, हाना, कैसी हो जाए, red हो जाए, तो हमने यह red fill पे click कर दिया, ok button पे click कर दिया, अब friends, यहाँ पे कहीं पे भी duplicate value होगी, तो वो red हो जाएगी, देखे, मैं यहाँ 223 टाइप करता हूँ, तो तो तोनों क्या हो जाएगी, red हो गई, क्योंकि य आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा हो तो please subscribe करे, like करे, share करे, thanks for watching